हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे, अच्छे ही रहोगे। दोस्तों मुझे काफ़ी बार पहले भी कमेंट आई थी, अब भी कमेंट आई थी, सर सिंपल टीवी जो होता है फ्लैट में और अल्ट्रा स्लिम जो टीवी होता है वो फ्लैट में, इसमें कंपैरिजन बताइए क्या डिफरेंस होता है, या इसकी किट इसमें डाल सकते हैं प्लेट या इसमें नहीं डाल सकते, और कैसे पहचाने कि अल्ट्रा स्लिम है या कैसा है। तो ये ब्लैक कलर का जो देख रहे हैं दोस्तों मेरे सामने अल्ट्रा स्लिम का वीडियोकॉन का रखा हुआ है, ये देख लीजिए कंपनी, ठीक है। और साइड में जो है वो इसके बराबर में ही यहाँ पे वाइट कलर का ये ऑस्कर कंपनी का है, ये हमारा नॉर्मल है। दोस्तों नॉर्मल टीवी अल्ट्रा स्लिम में बहुत अंतर होता है। पहले तो यहाँ पे देखिए दोस्तों बॉडी की शाइनिंग देख लीजिए, यहाँ पे नॉर्मल टीवी और कितना मोटा देखने में लग रहा है, पीछे को भी निकला हुआ है। और अल्ट्रा स्लिम जो है दोस्तों वो एकदम बढ़िया है। और पिक्चर ट्यूब की बात की जाए तो पिक्चर ट्यूब का साइज़ दोनों का सेम रहता है। यहाँ देख लीजिए बीस इक्कीस इंची रहता है, बीस इंची होता है, इक्कीस इंची बोल देते हैं, इक्कीस इंची इसका बाहर का साइज़ रहता है, लेकिन जो इन डिस्प्ले अंदर रहता है वो बीस इंची होता है। ये देखिए दोनों का डिस्प्ले का साइज़ बिल्कुल सेम होता है। अगर क्लियरिटी की बात करी जाए तो दोस्तों जो अल्ट्रा स्लिम होता है उसमें क्लियरिटी थोड़ी सी नॉर्मल टीवी के ज़्यादा ज़्यादा होती है, नॉर्मल टीवी से थोड़ी ज़्यादा होती है। वो क्यों? क्योंकि इसमें बूस्ट कैपेसिटर बड़े लगाए गए होते हैं। अब देखिए जो पीछे की तरफ को निकला हुआ है यहाँ पे इसकी साइज़ देख लीजिए, ये उन्नीस इंची है पूरा पीछे से आगे तक का, ठीक है। और जो आपका अल्ट्रा स्लिम होगा मैं उसकी दिखा देता हूँ आपको। अल्ट्रा स्लिम में इतना बॉडी बनाई गई जितनी कि उसके पिक्चर ट्यूब है। यहाँ पे देखिए दोस्तों तेरह इंची है, तेरह इंची और उन्नीस इंची में दोस्तों बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो अगर स्पेस की बात करी जाए तो दोस्तों स्पेस में तो दोस्तों अल्ट्रा स्लिम काफ़ी अच्छा एक मतलब सही है कि अल्ट्रा स्लिम जहाँ पे स्पेस की दिक्कत हो वहाँ पे सही है। और यहाँ पे देख लीजिए जहाँ पे आरसी सॉकेट वगैरह हैं, यहाँ पे ये ऑडियो वीडियो के जो लगे हुए हैं, ये देखिए दोस्तों पीछे की तरफ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी इसका बिल्कुल सही जगह दिए गए हैं। लेकिन जो हमारा नॉर्मल टीवी है ये बराबर में, इसका बिल्कुल नीचे की तरफ है क्योंकि ऊपर का एरिया काफ़ी लिकड़ा हुआ है पीछे को। तो पहले तो ये आपने ये देख लिया अंतर। अब इन टीवीओ को दोस्तों मैं आपकी इनकी बॉडी की क्वालिटी दिखाऊँ तो अल्ट्रा स्लिम की जो बॉडी की क्वालिटी तो एकदम स्लिम होती है, और जो ये नॉर्मल टीवी है इसकी बॉडी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है और देखने में ढम्बलो सा लगता है, मतलब एक तरह से मोटा मोटा सा लगता है टीवी। और जो अल्ट्रा स्लिम होता है वो एकदम स्लिम होता है, उसके नाम से ही पता लग रहा है अल्ट्रा स्लिम। अल्ट्रा स्लिम का मतलब छोटे से छोटा, लेकिन क्वालिटी और पिक्चर का सेम साइज बिल्कुल वही। अगर लाइफ की बात करी तो दोनों की लाइफ बिल्कुल सेम रहती है। वजन की बात करी जाए तो दोस्तों करीब करीब वजन भी दोनों में सेम ही होता है। अगर पिक्चर ट्यूब की बात करी जाए तो अल्ट्रा स्लिम में थोड़ी सी क्लियरिटी नॉर्मल टीवी के ज़्यादा होती है, क्योंकि इसकी पिक्चर ट्यूब काफ़ी अच्छी और पावरफुल बनाई गई होती है। और जो इसमें जो बोर्ड लगता है अल्ट्रा स्लिम में, वो बूस्ट जो कैपेसिटर लगाए गए होते हैं वो काफ़ी हैवी लगाए गए होते हैं, इसलिए इसकी क्लियरिटी काफ़ी अच्छी मिलती है। तो नॉर्मल टीवी की अगर अल्ट्रा स्लिम में लगानी होती है बोर्ड तो उसके लिए दोस्तों हमें काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। तो अब देख लीजिए दोस्तों मैंने दोनों टीवी को ओपन कर दिया है, यहाँ पे खोल दिया है पूरा प्रॉपर तरीके से। ये नॉर्मल टीवी हमारा और वो जो आगे की तरफ रखा हुआ है वो अल्ट्रा स्लिम है।
तो ये नॉर्मल टीवी की यहाँ पे देख लीजिए कुछ इस तरह से होता है अंदर की तरफ से। पिक्चर ट्यूब काफ़ी मोटी होती है और काफ़ी पीछे को लिकड़ी हुई होती है। जो इसका हीटर का एलिमेंट होता है वो भी पीछे की तरफ काफ़ी लिकड़ा होता है, हीट गन जो हीट हीटर जो होता है इसके पीछे की तरफ या गन जो होती है। तो दोस्तों ये जो मैं बोर्ड निकाल के दिखाता हूँ आपको, बोर्ड की बात करी जाए तो बोर्ड तो दोस्तों मैं आपको देखना सेम सेम सा ही मिल जाएगा, लेकिन वैसे इसमें तो लोकल बोर्ड है लेकिन जिसमें कंपनी का हो उसमें भी सेम सा ही मिलेगा। लेकिन दोस्तों ये इसमें जो ये रेड कलर के बूस्ट कैपेसिटर देख रहे हैं ये आपको इसमें छोटे मिलेंगे, यानी कि इनकी वैल्यू जो है वो आपको कम मिलेगी। यहाँ पे देख सकते हो जो योक कॉइल के लिए जो आपकी वोल्टेज जाती है अपनी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, उस पर वोल्टेज कम मिलेंगी। हॉरिजॉन्टल तो आपकी दोस्तों सही मिलेंगी वर्टिकल की, लेकिन हॉरिजॉन्टल ज़्यादा मिलेंगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों अल्ट्रा स्लिम होता है, इसकी पिक्चर ट्यूब कुछ इस तरह से होती है, काफ़ी बारीक होती है और इसकी जो योक कॉइल होती है वो भी काफ़ी चौड़ी होती है ऊपर की तरफ को फैली हुई। और जो इसकी दोस्तों हॉरिजॉन्टल के वोल्टेज होते हैं थोड़े एक्स्ट्रा होते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए इसकी स्लिमिंग देख लीजिए, यहाँ पे कोयल और आपने इसकी कोयल को देख लेना। ये मतलब दोनों में इतना धरती आसमान का डिफरेंस हो जाता है कि दोस्तों अलग ही पहचान जाओगे। अल्ट्रा स्लिम की यही खास बात है, उसकी गन भी पीछे कम लिकड़ी होती है और इसकी जो पिक्चर की वो भी अलग है। और देखिए यहाँ पे जो हमारी योक कोयल से जो बेस बोर्ड है उसके साइज़ देख लीजिए यहाँ पे नॉर्मल टीवी में, और जो वैसा टीवी होगा अल्ट्रा स्लिम उसका थोड़ा सा कम मिलेगा, क्योंकि उसकी दोस्तों यहाँ पे कम मिलेगी साइज़। देखिए जो अंदर का हीटर का है देखिए तीन इंची, और वहाँ पे इसका थोड़ा सा जो बड़ा मिल सकता है, ये देखिए इसका साढ़े तीन इंची है। तो दोस्तों ये डिफरेंस है, अभी दिखाऊंगा दोस्तों वो भी मैं आपको पिक्चर ट्यूब की मोटाई दिखा देता हूँ। देखिए मैं बॉडी से और जो आपकी कैप लगी हुई है वहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए चार इंची है जहाँ से बॉडी से और कैप तक, और यहाँ पे नॉर्मल इसको दिखा देता हूँ। देखिए ये अपनी छः इंची है, मतलब इसकी जो अल्ट्रा स्लिम है उसकी जो पिक्चर ट्यूब होती है वो काफ़ी बारीक होती है। और यहाँ पे देखिए ये जो कैपेसिटर लगे हुए हैं तीन तीन लगे हुए हैं, दो तीन में लेते हैं, इनकी वैल्यू ज़्यादा होती है, इसलिए दोस्तों इसको अल्ट्रा स्लिम में लगाया जाता है, क्योंकि ये बूस्ट करंट जो होता है हॉरिजॉन्टल के लिए वोल्टेज जो होती है वो हैवी बनाते हैं, इसलिए इसमें नॉर्मल टीवी की अगर लगाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। लेकिन जो वह यहाँ पे अपना दोस्तों ये वाला जो आपका Ultraslim tv है इसकी नॉर्मल लगाएंगे तो पिक्चर ट्यूब को जल्दी ख़राब कर देगा, तो ये कैपेसिटर चेंज करके नॉर्मल लगाने होते हैं। तो ये होता है दोस्तों दोनों टीवी में डिफरेंस में। लाइफ की बात करें तो दोनों की लाइफ बिल्कुल सेम है, क्वालिटी की और अच्छी देखने में परफॉर्मेंस की बात करें तो अल्ट्रा स्लिम काफ़ी बेटर है। स्पीकर की भी देख सकते हो स्लिमिंग है एकदम, मतलब क्वालिटी है दोस्तों। तो दोस्तों दोनों में ये डिफरेंस है और बाकी कुछ भी नहीं है, ज़्यादा डीपली आपको मैं नहीं जाऊँगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, बहुत स्वस्थ।